हेलो स्टूडेंट्स इस वीडियो में सॉल्व करते हैं कोशन नमबर 17 इसमें दिया वाए टू डिजिट नमबर इस सच रैट दा प्रोड़क्ट ऑफ इस डिजिट इस एटीन जस लाइक प्रिविएस कोशन कोशन नमबर 16 भी बिल्कुल सेम है तो अगर आपने कोशन नमबर 16 पहले नहीं देखा है तो आप पहले 16 देखिए ठीक है और 16 को पूरा देखिएगा टू डिजिट नमबर इस सच रिलिटेट है तो अमलिक लेता है लेट यूनिट डिजिट भी वाई 10 डिजिट भी एक्स तो हमारा नमबर क्या हो जाएगा 10x प्लस वाई ठीक है इसके 63 सब्ट्रेक्ट कर दिया जाए वें 63 सब्ट्रेक्टेट फॉर्म डिजिट इंटरचेंज देर प्लेस तो क्या हो जाएगा 10y प्लस एक्स ठीक है इसको रिएरेंज कर लेता है 10x प्लस वाई माईनस 10y यह उठ किधर आ गया और यह एक्स भी आ गया माईनस एक्स और 63 को माईनस y का वैल्य हो जाएगा 7 ठीक है यह आगया second equation second इसको नहीं लिखते हैं यहां से y को उधर भेज देते हैं तो y प्लस 7 हो जाएगा इधर माईनस y है उधर जाके वो प्लस y बन जाएगा तो x इक्वाल टू y प्लस 7 और x का जो वैल्यू आया इसको हम पुट कर देते ह पुट x इक्वाल टू y प्लस 7 इन इक्वेशन 1 ठीक है तो इसको बन जाएगा x y इक्वाल टू 18 x के प्लेस पे आ गया y प्लस 7 इन्टू y इक्वाल टू 18 यह हो गया y स्कूर प्लस 7 y माईनस 18 इक्वाल टू 0 ठीक है 18 को भी हमने शिफ्ट कर लिया है लेफ्ट साइड में तो y स्कूर प्लस 9 y माईनस 2 y माईनस 18 इक्वाल टू 0 y कॉमन आ गया y प्लस 9 और यहाँ पे माईनस 2 कॉमन आ गया y प्लस 9 इक्वाल टू 0 तो एक ब्रेकेट में आ गया y प्लस 9 और एक ब्रेकेट में आ जाएगा y माईनस 2 इक्वाल टू 0 ठीक हो गया y प्लस 9 इक्वाल ट नेगेटिव। ठीक है नमबर नेगेटिव ओसकता है, डिजिट है, डिजिट नेगेटिव नहीं हो सकता है, तो य का वैल्यू मिलें गए 2, तो वैन Y इक्वल टू 2, तो X का क्या वैल्यू हो जाएगा, चलो यहाँ से ले लेता है, X उक्वल टू क्या था? Y प्लस 7, नेक्स्ट कोशिन के साथ